हेलो बच्चों, मैकेनिक्स के इस लेक्चर में आपका स्वागत है। मैकेनिक्स का हम सीख रहे हैं Statics, और Statics में जो हमारा टॉपिक चालू है वो है 2D Equilibrium and beams. 2D Equilibrium मैंने पिछले लेक्चर में आपको सिखाया कि क्या होते हैं points to remember while drawing the FBD and also what are the equilibrium conditions. Points to remember मैं आपको रिवाइज कराऊंगा, कुछ बातें बताऊंगा कैसे यहां पर भी वो अप्लाई, अप्लाई करने पड़ते हैं। इनफैक्ट आने वाले सारे चैप्टर्स में, आने वाले सारे टॉपिक में वो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं जो आपको दिमाग में हमेशा होना चाहिए। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। आज कैसे सॉल्व करना है बीम्स। बीम्स सॉल्व करने के लिए आपको दो सब टॉपिक्स पता होने चाहिए, मतलब चैप्टर आपसे एक्सपेक्ट करता है कि आपको ये पता होगा। तो चलो सीख लेते हैं कि हमें क्या पता होगा। सबसे पहला जो टॉपिक आता है उसे कहते हैं टाइप्स ऑफ सपोर्ट। बच्चों आपको चार तरह के सपोर्ट के साथ डील करना है। ओके, चार तरह के सपोर्ट के साथ डील करना है बीम्स टॉपिक में। 2D Equilibrium में बीम्स आता है, लेकिन वहां पे टाइप्स ऑफ सपोर्ट की बात नहीं की जाती है। बीम्स अगर आपको मैं कहूं तो आपको ये देखो एक रॉड की तरह कुछ दिखाई दे रहा है, ये एक बीम है। इस बीम को किस तरह से सपोर्ट दिया जा सकता है वो होते हैं टाइप्स ऑफ सपोर्ट। अब टाइप्स ऑफ सपोर्ट अगर आप देखें तो ये देखो, इसे कहते हैं सिंपली सपोर्टेड। आप इसे अपने डे टू डे लाइफ में भी देख सकते हैं। जैसे कोई गार्डन में अगर एक पत्थर का बेंच देखो तो पत्थर के बेंच के नीचे ईंटें लगी रहती हैं और उन ईंटों के ऊपर बेंच रख दिया जाता है, वही हो गया आपका सिंपली सपोर्टेड। अब वो बीम आप कहने को कह सकते हो, लेकिन हाँ बीम एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जिसका पर्पस होता है उस पर रखी हुई लोड को वो ले सके, तो बेंच भी शायद वही हुआ। तो सिंपली सपोर्टेड बीम कुछ इस तरह से दिखाई देता है। उसी के बाद में आपको अगर दूसरा सपोर्ट देखना है तो उसे कहते हैं हिंज सपोर्ट। हिंज को कुछ इस तरह से दिखाई दिया जाता है। और हिंज सपोर्ट अगर आपको समझना हो तो जैसे दरवाजा, दरवाजे को जब आप देखो, दरवाजा आप खोलते हो, दरवाजा अगर आप खोलते हो तो दरवाजा का एक साइड जो होता है वो दीवार को हिंज किया जाता है। वो भी एक तरह का जॉइंट होता है जिसकी मदद से दरवाजे को रोटेशनल मोशन मिलता है। तो ऐसे केस में जो हिंज सपोर्ट होता है वो ऑब्जेक्ट को एक रोटरी मोशन का फ्रीडम देता है। ओके, नेक्स्ट सपोर्ट जो आपको पता होना चाहिए वो होते हैं रोलर सपोर्ट। रोलर सपोर्ट मतलब बीम के एंड पे रोलर्स लगा दिए गए, मतलब इस, इस बीम को इस डायरेक्शन में आगे जाने की आजादी है, बीम के इस कोने को इस डायरेक्शन में मूव करने की आजादी है। फिक्स सपोर्ट, चौथा फिक्स सपोर्ट, इधर कोई आजादी नहीं होती भाई, यहां पे दीवार पे डायरेक्टली बीम गाड़ दिया जाता है।
दरवाजे में ऐसा दीवार पे लगा हुआ कोई कील हो चाहे हैंगर हो, जहां पे आप अपना बैग या फिर कपड़ा टांगते हो, वो भी एक फिक्स सपोर्ट है। फिक्स सपोर्ट में इस तरह के बीम को जब लगाया जाता है तो उसे कैंटिलीवर बीम कहते हैं। इस तरह से आप लोगों को बीम्स में चार तरह के सपोर्ट देखने मिलेंगे। चार तरह के सपोर्ट जब आपको देखने मिलेंगे तो सपोर्ट को हटाना होगा। सपोर्ट हटा के जो ड्राइंग बनाई जाती है उसी को कहते हैं FreeBodyDiagram, एफबीडी। तो हम वही एफबीडी बनाना सीखेंगे, कैसे सपोर्ट को हटा के बनाया जाता है। आपको ये जो बीम है यह बीम रीड्रॉ कर लेना होगा, यह बीम ऐसे रीड्रॉ कर लेना होगा। अगर मैंने ऊपर वाला बीम अगर रीड्रॉ कर लिया कुछ ऐसा दिखाई देगा। ए और बी सपोर्ट अगर हटा दो तो ए और बी सपोर्ट हटाने की वजह से ये जो बीम है ये एक्सपीरियंस करेगा अपवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन, ऐसा ये एक्सपीरियंस करेगा अपवर्ड डायरेक्शन में ऐसा रिएक्शन। सिंपली सपोर्ट जब हटाया जाता है तो सपोर्ट के, सपोर्ट के डायरेक्शन में बोलो या फिर बीम को परपेंडिकुलर, बीम को परपेंडिकुलर सपोर्ट रिएक्शन दिखाया जाता है। सिंपली सपोर्ट वैसा ही होता है जैसे 2D में आपके दीवार या फिर ग्राउंड का सपोर्ट होता था। वहां पे क्या करते थे, वहां पे ऑब्जेक्ट को नॉर्मल एक रिएक्शन दिखाते थे, इसको नॉर्मल रिएक्शन इसलिए डायरेक्टली कहा जाता है। तो ए से जो रिएक्शन इस पे दिखेगा ये होगा आर एन, आर ए, और जो बी से दिखाई देगा वो होगा आर बी। एक पॉइंट याद रखना, ये रिएक्शन बीम को परपेंडिकुलर होंगे और ये बीम की तरफ होंगे, बीम के टुवर्ड्स होंगे। ओके, ये जमीन से मिलने वाला रिएक्शन होगा जो उस बीम पे जाएगा, लगेगा। तो इसे कहते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम। और सिंपली सपोर्टेड बीम के सपोर्ट्स को हटा के इस तरह से एफबीडी बनाया जाता है। सेम तरीके से अगर आप लोग बनाते हैं हिंज वाला बीम, अगर आप बनाते हैं हिंज वाला बीम, तो ये हो गया आपका हिंज वाला बीम ए बी, मैंने रीड्रॉ कर लिया। रीड्रॉ करने के बाद बच्चों ए और बी पॉइंट पे हिंज सपोर्ट है। ये दो तरह के ऐसे ड्राइंग्स आपको देखने को मिल सकते हैं, कहीं पे सर्कुलर देते हैं, कहीं पे ट्रायंगुलर देते हैं, दोनों का काम हिंज ही होता है। हिंज आजादी देता है आपको रोटरी मोशन का, हिंज आपको आजादी देता है रोटरी मोशन का। सपोर्ट रिएक्शन होता क्या है जरा समझना। क्या होता है बच्चों, जब आप चीजों को या जब आप सपोर्ट को हटाते हो तो ऐसे केस में ऑब्जेक्ट जो नहीं कर सकता उस पे जो कंस्ट्रेंट होता है उसका ध्यान में रख के एफबीडी बनाया जाता है। अब फॉर एग्जांपल इस केस में अगर इस पे कोई ऑब्जेक्ट पे वजन रख दिया जाए तो इसे आजादी नहीं है नीचे आने की। जब इसे आजादी नहीं होगी नीचे आने की तो इस पे ए और बी डायरेक्शन में एक रिएक्शन एक्सपीरियंस करना पड़ेगा। सेम तरीके से इसे मत देखो, खाली इस कोने को अगर देखो तो इसे आजादी है ऐसे घूमने की, ऐसे घूमने की। जब किसी को आजादी होती है तो वहां रेजिस्टेंस नहीं होता। रेजिस्टेंस या रिएक्शन तो वहां होता है जब आपको उसकी आजादी ना हो। फॉर एग्जाम्पल ये एक टू डी ऑब्जेक्ट है, मतलब ये प्लेनार ऑब्जेक्ट है। प्लेनार ऑब्जेक्ट में दो एक्सिस होते हैं, एक होता है एक्स एक्सिस, एक होता है वाई एक्सिस। अगर ये बीम को आप देखो, इस बीम को आप एक्स डायरेक्शन में अगर खींचना चाहो तो ये बोलेगा ओ भाई साहब एक्स डायरेक्शन में नहीं मूव कर सकते हम। अब बोले चल वाई में करते हैं। अब वाई डायरेक्शन में से खींचना चाहो, मतलब अगर ये दरवाजा है आपका, ओके, दरवाजा ऐसे खुलता बंद होता है सपोज, आप बोलेगे दरवाजा ऐसा कैसा है? आपका जो घर का दरवाजा ऐसे खुलता है, इसको आप ऊपर से देखो तो आपको सिर्फ एक लाइन दिखाई देगी, है ना, ये रहा वो आपका दरवाजा। तो ये जो दरवाजा है पूरा, ये दरवाजा घूमने की आजादी रखता है, लेकिन ये दरवाजे को आप खींचोगे तो ये रेजिस्टेंस दिखाएगा, करेक्ट। इस दरवाजे को अगर आप ऊपर खींचोगे तो ये रेजिस्टेंस दिखाएगा। जहां जहां होगा रेजिस्टेंस वहां वहां होगा रिएक्शन। इसलिए बच्चों कभी भी अगर हिंज देखो तो हिंज में दिया जाता है reaction in X and Y direction both. अच्छा, यहां पर एक बात आपको ध्यान में रखनी होगी कि हिंज के केस में जो रिएक्शन दिखाया जाता है वो रिएक्शन पॉइंट की तरफ होगा या पॉइंट से अवे होगा, ये बताया नहीं जा सकता, ऐसे सिंपली देख के नहीं बताया जा सकता। इसके लिए पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व करना पड़ता है, तब पता चलता है कि वो किस डायरेक्शन में लगेगा। तो आप क्या करें, आप कभी भी क्वेश्चन में अज्यूम करें। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पे अज्यूम कर ला, कर रहा हूं कि पॉइंट ए में इस डायरेक्शन में एक्स का रिएक्शन ये एक्सपीरियंस करेगा और अपवर्ड डायरेक्शन में वाई का रिएक्शन ये पॉइंट ए एक्सपीरियंस करेगा। इसे मैं बोल दूंगा ए एक्स, इसे मैं बोल दूंगा ए वाई। ये दोनों हो जाएंगे reaction in X and Y direction. याद रखें मैंने सिर्फ अज्यूम किया है rightward and upward, they may not be true. Unlike in previous case, towards the surface guarantee है कि it will always be towards, लेकिन इस केस में ये राइटवर्ड ही होगा या अपवर्ड ही होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो ये एक अजम्पशन है। In this case the direction is an assumption. In this case the direction is an अजम्पशन। अजम्पशन होने के वजह से अजम्पशन गलत भी हो सकता है। इसका मतलब अगर इनकी मैग्नीट्यूड नेगेटिव आ गई तो अजम्पशन गलत है। अगर ये नेगेटिव आ गई इसका मतलब ये लेफ्टवर्ड एक्ट कर रही थी, ये नेगेटिव आ गई मतलब ये डाउनवर्ड एक्ट कर रही थी। इसे सवाल गलत नहीं हुआ, सिर्फ अजम्पशन गलत हुआ। ठीक है, ये आप कभी करेक्ट अज्यूम नहीं कर सकते हैं शुरू में, अनलेस एंड अनटिल कुछ एप्लीकेशन में आपको गारंटी होता है। तो आप क्या करें, हमेशा अज्यूम करें। ओके, नेक्स्ट इस केस में बी के लिए ये भी हिंज है, तो अब आप समझ गए खुद ही। आप यहाँ पे इस डायरेक्शन में बोल दें ये होगा ए एक्स, सॉरी ये होगा बी एक्स, क्योंकि पॉइंट बी है, ये होगा बी एक्स और एक अपवर्ड ले लूंगा मैं बी वाई। इस तरह से हिंज सपोर्ट को देखते हुए आप बना सकते हैं बीम का FreeBodyDiagram. दो सपोर्ट हो गए, simply support and hinge support. Next दो सपोर्ट, रोलर सपोर्ट। अब आपको जब मैंने कंसेप्ट बता दिया कि जहां रेजिस्टेंस होगा, जिस मोशन की इसे आजादी नहीं होगी, वहीं से मिलेगा इसको रिएक्शन। ऐसे ही ये जो बीम है, ये बीम रोल भी कर सकता है, और ये पॉइंट देखो, इस पॉइंट से इसको घूमने की भी आजादी है, मतलब इसे रोटेशन की भी आजादी है और इस केस में एक्स डायरेक्शन की भी आजादी है। लेकिन क्या ये ऊपर नीचे जा सकता है? नहीं, इसे ऊपर नीचे की आजादी नहीं होगी। इस डायग्राम को देखते हुए आपको समझ में आना चाहिए। सेम तरीके से इस केस में इसे ऊपर नीचे जाने की आजादी होगी, लेकिन इसे लेफ्ट राइट जाने की आजादी नहीं होगी। तो जब भी आप रोलर सपोर्ट देखें, रोलर सपोर्ट देखते ही आप बना दें अपना बीम। बीम बनाने के बाद में, बीम बनाने के बाद में पॉइंट ए पे, पॉइंट ए पे आप कॉमन सेंस यूज करो, इस डायरेक्शन में मोशन होगा तो उधर रिएक्शन नहीं होगा, इसका मतलब दूसरे डायरेक्शन में रिएक्शन होगा। कौन से डायरेक्शन में? ए डायरेक्शन में। ये हो जाएगा आपका आर ए। दूसरे केस में बी, ये ऊपर नीचे कर सकता है लेकिन लेफ्ट राइट नहीं कर सकता, तो इस केस में रिएक्शन इस तरह होगा, ये होगा आरबी। जैसे सिंपली सपोर्ट में reaction is towards the object, इस केस में भी towards the object, towards the beam, towards the beam R A, towards the beam R B. कैसा बनाया? कॉमन सेंस एक और आप लगा सकते हो कि भाई जो सरफेस होगा सरफेस को परपेंडिकुलर, जो सरफेस होगा उस सरफेस को परपेंडिकुलर, इस तरह से रोलर सपोर्ट दिखाया जाता है और आपके बीम का एफबीडी बन जाएगा। लास्ट केस है फिक्स सपोर्ट। फिक्स सपोर्ट में बच्चों कोई आजादी होती ही नहीं बीम को, क्योंकि बीम को कोई आजादी ही नहीं है इसीलिए इसमें तीनों प्रकार के रिएक्शन इस पॉइंट पे आएंगे। मतलब इस पॉइंट पे इस पे आएगा एक ए एक्स रिएक्शन, एक आएगा A Y reaction and at the same time आएगा एक मोमेंट का रिएक्शन। इसमें होता क्या है, ये एप्लीकेशन यूज कहाँ किया जाता है? ऐसे केस में जहां पे आप कोई इस तरह का फोर्स यहाँ पे लगाते हैं। ये जरूरी नहीं फोर्स आप वर्टिकली लगाएं, आप फोर्स थोड़ा टेढ़ा भी लगा सकते हैं। तो ये जो फोर्स है, इस फोर्स की वजह से इसके इस पॉइंट पे या तो इस ये नीचे जाना चाहेगा, राइट, ये, ये नीचे जाना चाहेगा, और अगर आप ऐसा फोर्स लगाओ तो ये राइटवर्ड जाना चाहेगा इस फोर्स की वजह से। लेकिन ये फोर्स जो भी उसे कराना चाहेगा ये उसे रेजिस्ट करेगा। ये बोलेगा भाई मैं ना राइट जाऊंगा ना डाउन जाऊंगा, और तू जो ये फोर्स लगा रहा है जिसकी वजह से शायद मैं ये बेंड भी होना चाह रहा हूं लेकिन मैं कर नहीं सकता, तो ये बेंडिंग मोमेंट भी एक्सपीरियंस करता है। इसीलिए जब भी आपको फिक्स सपोर्ट दिखे, फिक्स सपोर्ट में आप तीनों रिएक्शन दिखा दें। हमने चार तरह के सपोर्ट्स देखे। एक होता है simply support, normal reaction towards the surface, एक है हिंज सपोर्ट, दो दो रिएक्शन आएंगे, मतलब एक्स और वाई डायरेक्शन में रिएक्शन आएंगे, इनका डायरेक्शन अज्यूम किया जाता है, गारंटी नहीं होती। सेम तरीके से रोलर सपोर्ट में सरफेस जिस पे वो रोल कर रहा है उससे normal and that too towards the beam, normal and that too towards the beam. इस केस में फिक्स सपोर्ट में इधर भी गारंटी नहीं होती है कि एक्स डायरेक्शन का वाई डायरेक्शन का क्या एग्जैक्ट, मतलब वो राइटवर्ड होगा या लेफ्टवर्ड होगा, अपवर्ड होगा, डाउनवर्ड होगा। You can't say that until unless you have all the application और the forces on the beam. तो यहां पर भी अज्यूम किया जाता है एक एक्स डायरेक्शन में, एक वाई डायरेक्शन में और एक मोमेंट। ये तीनों का डायरेक्शन अजम्पशन होता है, इसमें तीनों भी डायरेक्शन अजम्पशन होते हैं। पॉजिटिव आ गया तो डायरेक्शन करेक्ट है, नेगेटिव आ गया मतलब आपका डायरेक्शन का अजम्पशन गलत है। आ गया मतलब सॉल्व करने के बाद न्यूमेरिकल्स में हमें इनकी वैल्यू निकालनी होती है और इन्हीं को कहा जाता है support reaction. Support reaction positive आ गया मतलब करेक्ट है, नेगेटिव आ गया मतलब उसका डायरेक्शन उल्टा होना चाहिए। बस एक चीज याद रखना, रोलर में और सिंपली सपोर्ट में कभी भी रिएक्शन नेगेटिव नहीं आता है। अगर नेगेटिव आ रहा है मतलब आपने गलत सॉल्व किया है। ठीक है, चलो लेट्स गो अहेड। हो गया टाइप्स ऑफ सपोर्ट। नेक्स्ट जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है बीम्स सॉल्व करने के लिए, उन्हें कहते हैं टाइप्स ऑफ लोड।
बच्चों वैसे ब्रॉडली अगर बोला जाए तो तीन तरह के लोड होते हैं सिर्फ। एक को कहा जाता है पॉइंट लोड, एक को कहा जाता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड यूडीएल, और एक को कहा जाता है यूनिफॉर्मली वैरिंग लोड यूवीएल। ओके, एक होता है पॉइंट लोड, एक होता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, और एक होता है यूनिफॉर्मली वेरिंग, यूनिफॉर्मली वेरिंग या फिर वेरिंग लोड। इनको, इनको शॉर्टकट में यूडीएल या फिर यूवीएल भी कहा जाता है। ये हो जाएगा आपका यूवीएल। आपको, आपको न्यूमेरिकल बीम के अगर सॉल्व करने हैं तो पॉइंट लोड ही चाहिए। पॉइंट लोड आप इजीली Equillibrium condition में डाल सकते हैं। यूडीएल यूवीएल को आप पॉइंट लोड में नहीं डाल सकते या फिर इक्वेशन में नहीं डाल सकते, इसलिए आपको इन यूडीएल को और यूवीएल को उनके पॉइंट लोड में कन्वर्ट करना होगा। इसका मतलब है क्वेश्चन में अगर यूडीएल यूवीएल दिख गया तो उसे कन्वर्ट करना पड़ेगा इनटू पॉइंट लोड, उसे करना पड़ेगा कन्वर्ट इनटू पॉइंट लोड। तो चलो पॉइंट लोड में कन्वर्ट करना सीखते हैं। मैं तीनों जो ये पॉइंट लिखा हूं इसे साइड में करता हूं और बनाता हूं इस पूरे के पूरे बीम का एफबीडी। अगर मैं ये पूरे बीम का एफबीडी बनाऊं तो ध्यान से सुनना, एक ही बार में आपको समझ जाएगा, ये इतना आसान है। सपोज मैंने ये पूरा बीम इतना जो लंबा है एक साथ बना दिया। पर्पस क्या था? पर्पस ये था कि एक ही डायग्राम से आपको सब कुछ समझ जाए, कम समय में सारी जानकारी। तो अभी यहाँ पे देखो पॉइंट लोड तो भाई वैसा का वैसा ही रहेगा, पॉइंट लोड वैसा का वैसा ही रहेगा। ये ए है, ये बी पॉइंट है, मुझे उसे वैसा ही रखना है। ये एफ वन हो गया। मैंने ये क्यों बनाया फिर? सिर्फ बताने के लिए पॉइंट लोड क्या होता है। सीडी, सीडी को कहते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। बच्चों यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड जो होता है उसकी इंटेंसिटी दी जाती है, इसे कहते हैं इंटेंसिटी। ये हो जाता है इंटेंसिटी, और इसे कहते हैं स्पैन, इसे कहते हैं स्पैन। इंटेंसिटी की यूनिट न्यूटन पर मीटर, स्पैन की यूनिट मीटर। इसे हटा के पॉइंट लोड दिखाना पड़ेगा। इसे हटा के जब आप पॉइंट लोड दिखाते हैं तो मैंने सी और डी दिखा दिया। इसका जो पॉइंट लोड होगा लेटर से उसको कहते हैं इसका नाम मैं F रखता हूं, इसका नाम F रखता हूं, इसको कहते हैं F1। वो जो F1 होगा उसकी वैल्यू आती है इंटेंसिटी इनटू स्पैन। आप अपना दिमाग यूज करें तो newton per metre into metre will become newton force. तो newton per metre into metre becomes force. तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो जो F1 है वो F1 निकालना पड़ेगा, वो हो जाएगा intensity into span, intensity into span. और वो एक्ट कैसा करेगा एज अ पॉइंट लोड, उसी सीडी स्पैन पे उसके बीचों बीच जाके उसे दिखा देंगे और ये हो जाएगा आपका F1। मतलब अगर ये L1 है तो ये हो जाएगा L1 by two, ये भी हो जाएगा L1 by two total distance बच्चों, ये हो जाएगा आपका L1 by two distance, L1 by two distance. ये कैसा लगेगा? यूडीएल अगर ऐसे ऊपर की तरफ बनाया है, इसका मतलब जैसे इमेजिन कर लो कोई भार रखा है बीम के ऊपर, और कोई भी भार या कोई भी लोड जब रख दिया जाता है वो नीचे की तरफ एक्ट करेगा। आपको अगर यूडीएल ऐसे नीचे की तरफ बना के दिखाया, इसका मतलब वो उल्टा लगाना पड़ेगा आपको, अपवर्ड डायरेक्शन में लगाना पड़ेगा, ठीक है। इस केस में देखो, रेक्टेंगल केस में भी आपको यूडीएल ऐसे दे सकते हैं, मतलब इसकी जगह पे ये जैसे स्पीड ब्रेकर की तरह दे दिया है, वैसे एक रेक्टेंगल बना के भी यूडीएल दिया जाता है। सेम अगर ये डी पॉइंट था, ये ई पॉइंट है और ये आपका एफ पॉइंट हो जाएगा, तो ई एफ पे आपका P2 लगेगा, ई एफ पे P2 लगेगा, ये P2 का फोर्स F2 भी नीचे ही लगेगा, ये हो जाएगा F2 is equal to intensity into span, intensity into span. ये अगेन सेम तरीके से L by two, मतलब L two by two and L two by two distance पे लगेगा, बीचों बीच, स्पैन के बीचों बीच, स्पैन के बीचों बीच, इंटेंसिटी इनटू स्पैन। लास्ट बच्चों इसे कहते हैं यूवीएल, क्योंकि ये वैरी कर रहा है, यूनिफॉर्मली वैरिंग लोड, ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, ये uniformly varying. This looks like a rectangle, this looks like a triangle. If you see carefully the formula is basically an area. अगर ये हाइट को P2 बोल दूं और L2 इसका लेंथ हो गया, तो लेंथ इनटू हाइट या फिर length into breadth, it, it, it is like area of rectangle my dear. Area of rectangle की तरह ही फोर्स आता है, और वो लगता किधर है, रेक्टेंगल का सीजी किधर होता है, बीचों बीच, रेक्टेंगल के सीजी पे लगता है, बीचों बीच। ऐसे ही इसे याद करना है। इसका जो फोर्स आएगा F3, उसको निकालने के लिए ट्रायंगल का area half into base into height, half into base into height, half into base into height, F3 आ जाएगा।
ये कहां लगा? बीचों बीच, क्योंकि रेक्टेंगल का सीजी बीचों बीच होता है। इसमें ट्रायंगल, ट्रायंगल का सीजी कहां होता है? उसके नॉर्मल से वन थर्ड, उसके नॉर्मल से वन थर्ड। इसीलिए अगर बच्चों ये पॉइंट जी है, ये पॉइंट एच है, ये टोटल लेंथ अगर एल बाई थ्री है तो एल थ्री बाई थ्री पे, ये अगर एल थ्री है तो एल थ्री बाई थ्री पे लगेगा आपका फोर्स, और ये हो जाएगा हाफ, ओके, ये हो जाएगा F three is equal to half into base into height, into height. And बच्चों इस तरह से आपने एक यूवीएल को भी पॉइंट लोड में कन्वर्ट कर दिया। पॉइंट लोड वैसा का वैसा, यूडीएल इंटेंसिटी इंटू स्पैन बीचों बीच, इंटेंसिटी इंटू स्पैन बीचों बीच, यूवीएल कहां पे लगेगा? वन थर्ड, किससे? नॉर्मल से वन थर्ड, नॉर्मल से वन थर्ड। तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा two L three by three, one third distance पे लगेगा, और ये टोटल एल थ्री का ये हो जाएगा एल बाई थ्री, हो जाएगा टू एल बाई थ्री। इस तरह से ये तीन तरह, तीन लोड आपको समझ में आया होगा अगर, तो छोटा सा कॉम्प्लिकेशन भी किया जाता है। इसे कहते हैं ट्रेपेजॉइडल लोड, इसे कहते हैं ट्रेपेजॉइडल लोड। ये जो ट्रेपेजॉइडल लोड होता है बच्चों, इसको सॉल्व करने का सिंपल तरीका अगर मैं बताऊं तो इसे एक लाइन मारो, यहां से, यहां से बीचों बीच ऐसे एक लाइन मारो अगर, तो देखो क्या दिखाई दे रहा है, एक रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का हाइट कितना है? पी वन, और ऊपर दिख रहा है ट्रायंगल। ट्रायंगल का हाइट आप देख के खुद बताओगे, टोटल हाइट पी टू है, तो ये हाइट कितना हो गया? ये हाइट हो गया P two minus P one. मतलब यहां पे यूडीएल और यूवीएल दोनों दिखाई दे रहे हैं। क्या करेंगे? बीम को करेंगे रीड्रॉ। चलो बीम को रीड्रॉ करते हैं, तो ये हो गया आपका बीम। ये बीम का लेंथ अगर है ए, बी के बीच में एल, तो एल, एल खाली रेक्टेंगल को देखो पहले, तो बीचों बीच एक फोर्स लगेगा, उसे कहेंगे एफ वन। एफ वन किसका होगा? रेक्टेंगल का होगा। एफ वन हो जाएगा intensity into span, P one into L. कहां लगा मैंने इसको? बीचों बीच लगाया बच्चों, किधर? एल बाई टू पे लगाया, ये एल बाई टू पे लगाया। दूसरा क्या है? ट्रायंगल। ट्रायंगल का क्या होता है? उसे कहते हैं लेटर से एफ टू। एफ टू ट्रायंगल का जो फोर्स होता है half into base into height, half into base और हाइट क्या होगा ट्रायंगल का यहाँ पे? P two minus P one. कहां लगेगा ये? ये लगेगा एज एफ टू, और ये राइट एंगल से, देखो ये राइट एंगल इधर है ना, राइट एंगल से राइट एंगल से वन थर्ड डिस्टेंस पे लगेगा, मतलब ये लगेगा एल बाई थ्री पे। तो ये डिस्टेंस हो जाएगा एल बाई थ्री और ये डिस्टेंस हो जाएगा एल बाई टू। करेक्ट? समझ में आया बच्चों? इस तरह से हम लोगों ने types of load cover किया है। Types of load FBD बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी, कोई भी टू डी Equillibrium या बीम का क्वेश्चन अगर आप करते हो तो मैं एक अगर अंदाजा दूं आपको तो ध्यान से सुनना। कोई भी बीम हो, चाहे रोलर हो, चाहे सिलेंडर हो, चाहे स्पीयर हो, वजन सीजी पे बीचों बीच वर्टिकली डाउनवर्ड दिखा दो। कोई ऑब्जेक्ट अगर दीवार से टच है, डायरेक्ट दीवार से, हाँ कॉर्नर से नहीं, कोई ऑब्जेक्ट अगर दीवार से टच है या ग्राउंड से टच है तो ऑब्जेक्ट की तरफ दिखा दो नॉर्मल रिएक्शन उस दीवार या फिर ग्राउंड से। अगर types of support देखो, चार types of support देखो, तो सपोर्ट गायब करो और उसका रिएक्शन दिखा दो। कोई केबल दिख रहा है तो केबल काटो और केबल के अंदर का टेंशन उस ऑब्जेक्ट से अवे दिखा दो। ये छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखोगे, एफबीडी कभी गलत नहीं होंगी। एफबीडी के लिए सिर्फ अगर ये चार पांच पॉइंट याद रखा, देखो चार पांच पॉइंट मैं चार पे लेके आता हूं। कैसे? सबसे पहले जहां जहां कॉन्टैक्ट है या फिर सपोर्ट है उसे गायब करो और दिखा दो सपोर्ट रिएक्शन। ओके, सब कुछ सोचते हुए, हिंज है तो दो, फिक्स्ड है तो तीन, रोलर और सिंपली सपोर्ट है तो एक एक दिखा दो। वजन सीजी पे नीचू की तरफ, वजन सीजी पे वर्टिकली डाउनवर्ड। कोई केबल वगैरह है, कोई केबल वगैरह है तो उसे काट दो और उसका टेंशन दिखा दो। Tension should be always away from the surface, tension should be always away from the surface. And last में कोई अगर यूडीएल यूवीएल है तो उसे गायब करो और उसका पॉइंट लोड दिखा दो। ये चार पॉइंट का अगर ध्यान रखोगे एफबीडी कभी गलत नहीं होगा बच्चों। तो इस तरह से आप चार पॉइंट का ध्यान में रख के एफबीडी बनाओ। अगर ये सारी बातें क्लियर हो गई है तो चलो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं बीम्स एंड compound beams के। चार क्वेश्चन कराता हूं और ये चार क्वेश्चन में आपका बीम्स एंड compound beam के सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। कोई डाउट होगा तो उसके बाद जरूर पूछना।